असलोम अलेकुम एवरीवन कैसे आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे तो आज हमारा डर्वन में थर्ड डे है और हम लोग आए हैं यूशाखा और यहाँ पर बहुत सारी activities हैं बहुत कुछ है करने के लिए तो आपको दिखाएंगे हमने क्या क्या किया और हमने क्या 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 देखा यह entrance gate है यहाँ से हमने parking ticket ले लिया था और अब हम जा रहे हैं अंदर बहुत सारी मस्ती करने के लिए तो दिखाएंगे हम आपको हमने क चैया के किया यहां पर वेल कम फुशाकां लगाया है तो जऑ अ मैंस्न फूजी और यहां मैं बच्चों के साथ फोटोज किलिक करवा रही हूँ और यहां पे बहुत सारी वाटर एक्टिविटीज है इसलिए मैंने मदिया को भी स्विम सूट पिनाया था और मैंने भी कुछ ऐसा पैना था जो पानी में मैं आराम से जा पाऊं और बच्चों को आइस क्रीम खाना थी तो हम आगे आइस क्रीम पालर यहां से सब को आइस क्रीम दिलवाई और फिर आइस क्रीम एंजॉय करते हुए हम लोग गये अंदर की तरफ तो सबसे पहले हम लोग जा रहे थे बच्चों को कुछ फन एक्टिविटीज करवाने मतलब उनको पहले इंजॉय करवाएंगे उसके बाद कुछ अपना करेंगे तो यहां बच्चों के लिए बहुत सारी फन एक्टिविटीज थी लाइक पैंगुइन शो डॉल्फिन शो और सील डांस यह सब था तो पहले हम लोग ने वो किया और तो हम लोगोंने सोचा पहले हम लोग ड्राइ एक्टिविटीज कर लेंगे फिर उसके बाद हम वाटर एक्टिविटीज की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे यह लोग कुछ अपना ट्रेडिशनल डांस कर रहे हैं तो वो मैंने उसकी रिकॉर्डिंग कर ली थी कि एंग हर भी वो र보다 जाएंगे से विघसे कि एंग कि अएंगे से दोल डंतश देंगे से हो जा भाटर बने तो उसके इंग essays कि वो खमेगे से पूम को झालने से डाएंग कर दो हुआ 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 है फिर उसके बाद यह लोग टिकेट लेने के लिए गए थे और यहां बहुत लंबी लाइन थी बहुत टाइम लगा टिकेट लेने में तो हम लोग जा रहे हैं सबसे पहले पैंगुन शो के लिए और यह ओशियन वाक है यहां पे कुछ हेलमेट पहन के ओशियन में जाते हैं यह भी एक एक्टिविटी है और यहां से पास से फिश सारे सी अनिमल्स को देख सकते हैं और फिर हम पैंगुन फिट्प्रिंट को फॉलो करते हुए आ गए थे पैंगिन शो देखने के लिए तो यहां पे पूरा स्टेडियम जैसा बना हुआ है यहां बैटके हम लोग पैंगुन्स को देख सकते हैं यहां बैटके हम देख सकते हैं अब बाद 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 अब हम लोग जा रहे हैं डॉल्फिन स्टेडियम की तरब यहां पे होगा डॉल्फिन शो तो हम यहां बैठ कर शो देखेंगे कि डॉल्फिन शो स्टार्ट करने से पहले यह लोग एक म्यूजिक प्ले करेंगे और उस पे सब को डांस करने के लिए बोलेंगे सारी ओडियोंस को और सबसे अच्छा जो यहां डांस करेगा उस उन कि डांस स्टार्ट करने वाले हैं और यहां पर सब लोग पागलों की तरह डांस कर रहे थे स्लेक्ट होने के लिए झाले फार्ट करने को खरोगा जैंटक है तधर बहुत। जो जो शो खगाज कर समय वाजब जो जो खशेगा है कुछ हुआ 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 हुआब हुआ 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 और इन लोगों ने तीन लोगों को सेलेक्ट कर लिया था शो खतम होने के बाद ये लोग डॉल्फिन इंट्रेक्शन करवाएंगे अार क्योजश थमला का और में खिरेक्शन अपिरोمةarbeitose खजय कंगर कि बिरादे यार्ग थो खन्याद जसे चिपे हैं नाग्छ था जादे जाज यार्टिया लेड्न मी जयादी गोड़ मैंजिडेख प्रावब लेडिता विए लेली से जब एड़ों नाग जाल जादेख पियादा है झाल जाटेख तो हैं गाल गटनकी तो हैं कि एड Key ते कि एसी झाल करी टारी कि पूर सोच Corn ciel को इसरे कि एसी ऐसी कुग जाईow झी किस्टेफयर ओ कर श्र honest का जहीं नहीं पाँ पॉड़ DivOUG symt बëली जहीं पोर मैं जहीं इंहीं if you just है भीम्ली घाल झी से जहीं जहीं हैं इसे लाड़ाइ। डॉल्फिन शो खतम हो गया था अब हम जा रहे थे सील स्टेडियम सील शो देखने के लिए बहुत अच्छा था डॉल्फिन शो पता नहीं कैसे अनिमल्स को ये लोग इतने अच्छे से ट्रेंड कर लेते हैं बहुत मज़ा आया सबने बहुत अच्छे से इंजॉय किया बच्चों ने भी खूब डांस किया बहुत मज़ा आया अच्छे से बहुत मज़ा बहुत बहुत मज़ा एंच्छा राया मुई प्रिफ बहुत मुए और डो खूब दे रहा दोई रहां लुए और एंच से परती भी झाल चौब बहुत कर देखने दो लिए बंट एफर झाल शेट लड़ दुट्टी बिंग दी दुट्टी कुछ रिजब दूब खरी से बीड़ के जब दुट्टी कुछ बिजब धियो खुट्टी और यहां भी डांस हो रहा है सील इंटरेक्शन के लिए जो सिलेक्ट होगा वो सील को टच करेगा उसको किस करेगी सील और यह मैडम सेलेक्ट होई थी सील उनको हाय कर रही है करेंस बाल कर दो स करेंसे बीज़ अईनको क करेंसे थेघरेक्शन участिको करेंसे कि आंको क्या जे वारीख कीश अूर मुंगा!? व loyalty टू़ बल्रय कि लगो है रही ही है मुष्य को कर दोबक्त कर दिस्यां के विज़्यकार हो दोबक्त को होटकार है माँ जाओ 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 मुझा कर दो और यहां सील शो खतम हो चुका है अब हम जा रहे हैं एक्यूरियम में तो यह बहुत बड़ी प्रानी शिप है इसके अंदर एक्यूरियम बनाया गया है और इस एक्यूरियम में छोटे से लेकर बड़े सारे सी एनिमल्स रखे थे और बहुत ही अजीब गरीब भी थे जो हमने कभी देखे नहीं है और सारे एनिमल्स को उसी तरह का एन्वर्मेंट दिया गया है जो वो ओशियन में जिस तरह से रहते हैं जो अंधेरे में रहती है फिश उनको अंधेरे में रखा गया है जो डीप रहती है उनको डीप में रखा गया है जो रहती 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 है झाल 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 पिर उसके बाद हमने की स्नौर्कलिंग इसमें ऑक्सिजन पाइप मुँ में लगाकर नीचे जाते हैं और फिश को हम बहुत ही करीब से देख पाते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है और यह एक्सपिरियंस बहुत ही अमीजिंग था फिर उसके बाद हमें बूक लग रहे थी तो हम चले गए थे KFC हमने कुछ खाया यह हस्बेंड और कर रहे हैं फिर हम लोग खा लेंगे थोड़ा सा और फिर हम लोग चले जाएंगे घर सबको बहुत जोरों से भूक लग रही थी मदिया को भी बहुत तेज भूक लग रही थी तो मैंने उसको यह जिंजर खाया है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कर दीजिए और मिलती हूं मैं आप से नेक्स्ट वॉग में तब तक कि लिए आला आफिस टेक कियर तिल दैन बाइबाई